हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं housing and urban development corporation की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप नोटिस कर रहे होंगे कि स्टॉक इस हाई पॉइंट तक गया है और यहीं एक हैवी सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है। बहुत नीचे से ये ट्रेंड लाइन आई है, ऑलरेडी मैंने मार्क कर दी थी, लास्ट वीडियो भी मैंने इसका बनाया था और उस टाइम मैंने कहा था अगर ये ट्रेंड लाइन क्रॉस नहीं कर पाएगा और ये वाली जो नीचे से ट्रेंड लाइन बनती हुई आई है, बिकॉज यहाँ देखोगे आप सपोर्ट है, सपोर्ट है, यहाँ सपोर्ट, यहाँ तो ऑलरेडी पाँच छः सपोर्ट थे और अगर ये ब्रेक हो गई तो स्टॉक आपको 68 के लेवल अराउंड के आसपास गिरेगा, गिरते हुए दिखा है। और यहाँ पे आप देखोगे तो जो ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया था दो हफ्ते पहले, तो उसमें पहले ही कह दिया, यहाँ आप थंबनेल देख सकते हो उसकी, ये वो वीडियो हैगा जहाँ पे लिखा है कि ये लेवल टूटा तो स्टॉक गिरेगा 68 तक, और ऑब्वियसली वही आज आपको देखने को मिला है। अब फ़िलहाल के लिए अगर आप नज़र डालें तो स्टॉक में आप देख रहे होंगे कि ये लेवल तो आ गया और बाइंग प्रेशर भी डे एंड पे दिखाई दिया है। तो अगर सब कुछ सही चलता है कल, जिस हिसाब से आज फॉल हुआ था, आज तो एक इन्फ्लेशन की रिपोर्ट आनी थी, उसी के वजह से ये फॉल था, तो अगर ये सब कुछ सही चलता है तो फिर यहाँ के लेवल बाद आपको ये लेवल क्रॉस करना बहुत ज़रूरी है। इस लेवल पे हर्डल फेस होगा क्योंकि आप देखोगे स्टॉक लोअर लोज लगाना शुरू कर रहा है अब, और ई एम ए क्रॉस ने भी जिस हिसाब से बियरिश होना शुरू किया है, तो अगर ये लेवल क्रॉस नहीं होता है तो फिर आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, बिकॉज फिर स्टॉक यहाँ कहीं तक आएगा, ये वो लेवल रहेगा स्टॉक के फर्दर गिरने का, और 66 के अराउंड आ सकता है स्टॉक। और अगर आप उसके बाद भी देखें तो फिर ये रहेगा लास्ट वाला लेवल जो इसका, इसके बाद स्टॉक की वीकनेस शुरू होएगी। तो ये ऑलरेडी मैंने दो लेवल्स नीचे के बनाई दिए हैं, यहाँ कहीं तक स्टॉक आपका आ सकता है। जिस हिसाब से आज भी स्टॉक ने थोड़ा सा पुल बैक यहाँ पे दिखाया था, बट वो कारगर नहीं रहा और स्टॉक फॉल करने करता रहा। अब जस्ट इन केस यहाँ से अगर कल अच्छे खासा मोमेंटम रहता है स्टॉक का और निफ्टी भी सही चलता है, सारी चीज़ें सही चलती हैं, तो यहाँ से अगर ये ड्रैग करके थोड़ा यहाँ आ जाता है तो भी ज़्यादा अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ये जो ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं ये फॉल दिखाएगी, बिकॉज इसके ऊपर जब क्लोजिंग होगी तब कोई अच्छा ऊपर मोमेंटम देखने को मिलेगा, बिकॉज ये आप जो ट्रेंड लाइन है ये लोअर लोज वाली ट्रेंड लाइन शुरू हो गई है। तो स्टॉक यहाँ से अगर बढ़ेगा तो कुछ ऐसा सा रह के यहाँ एक रिजेक्शन फेस कर सकता है, फिर नीचे आएगा, फिर नीचे जाएगा और फिर ऐसे ही करके रिजेक्शन फिर फेस करेगा। तो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जब तक नहीं निकलता तब तक आप कोई बुलिश मोमेंटम मत समझिए अब स्टॉक में। वो बुलिश मोमेंटम तभी आएगा जब स्टॉक इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देगा। तो ऐसे आपका चलने वाला है हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट। नीचे की दिशा मैंने आपको बताई दी है कि ये लेवल अगर ब्रेक होता है कहीं ना कहीं, अगर सेलिंग प्रेशर मिलता है कल को मार्केट में, तो फिर यहाँ तक स्टॉक आपको देखने को मिल जाएगा 66 तक। कोई बड़ी बात नहीं है, जिस हिसाब से स्टॉक गया है उसी हिसाब से, उसी हिसाब से नीचे स्टॉक आ भी जाएगा। तो अपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ज़रूर लगा के रखिए, बिकॉज अगर सडन फॉल आता है तो आपके कहीं ना कहीं रिटर्न्स बहुत बुरे बिगड़ जाएंगे। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.